अपरियंता, अपन? माट्स वन मदिल, सेट्स हान चैप्टर समपलेला है, माट्स टू मदिल, बेसिक कंसेप्ट्स इन, जोमेट्री, या चैप्टर मदिल, सर्व वीडियो चा, लिंक आच्छा, या वीडियो चा निस्क्रिप्टिछन मदिलेला है, अधा अपन, पैरलल लाइ तेस्ट ऑफ पारलल लाइन्स आपड बगना रहो तेस्ट मंझे कसोट या तो दिले ले ले दोन लाइन्स पारलल आहेद कि वह नाहेद हे पहाणया चाह चाह टेस्ट है जाला आपन टेस्ट ऑफ पारलल लाइन्स मंझे कि पहिली बगा इंटीरियर अंगल टेस्ट पहिली टेस्ट आहे इंटीरियर अंगल टेस्ट स्टेटमेंट आहे इफ दे इंटीरियर अंगल्स फॉर्म्ड बाई अ ट्रांस्वर्सल ऑफ तू distinct lines are supplementary को से अस्तां interior angles मुठले ले नहीं supplementary जर दिलेला दोन lines ना एक transversal intersect करत असेल आणिक तया होना रे interior angles supplementary अस्तील तर then काया है then the two lines are parallel to each other ही तेस्ट है त्या मुझे lines are parallel to each other हाँ अपला consequent है to be proved next part of the statement आहे त्या मुझे याच्छा वरून आपड फिगर काई लिए बगा काई दिलेला है if the two lines are intersected by a transversal and some of the two and interior angles angle a plus b हे दोन कसे हैं interior angles है transversal च्छा एकाच साइडला असले ले interior angles some of these two interior angles equal to 180 degrees supplementary या शब्दाचा अर्थक है sum is equal to 180 degrees बसा असल तो देन या देन शब्दा कड़े लक्षर या देन line L is parallel to line M सशी ही अर्थ interior angle test है तशाच आप याला alternate angle test आणी corresponding angle test है त्याच स्टेट्मेंट मी लिखिलेले नहीं है आपड या स्टेट्मेंट चा आधारेच तैयार करना रहो बगा अल्टर्नेट अंगल टेस्ट स्टेट्मेंट कसा सेल इफ द इथे alternate angles if the alternate angles formed by a transversal on two distinct lines are congruent alternate angles कसे अस्तार congruent अस्तार then the two lines are parallel बगापड figure काड़िया two lines are intersected by a transversal and angle x and y are congruent angle x is congruent to angle y then zer असे z अका रचे z अका रचे alternate angles congruent अस्तील तर रच्स दीज लाइन्स आर पारलेल टू इच अधे लग्षाज्या अपड प्रॉपर्टीज ऑप्रापर्टीज ऑप्रालेल लाइन्स बगित ले formed by a transversal of two distinct lines are congruent then the two lines are parallel इते पर corresponding angles कसे अस्ता है congruent अस्ता अंगल a and angle b are corresponding angles and these two corresponding angles are congruent then the lines L and M are parallel to each other अश्या प्राकार ही corresponding angle टेस्ट है बंजये या टेस्ट हुमन ऑपना नेम कहां करतो lines parallel आहेत से प्रूँ खरतो lugяжु जह जह वा आपल॑लेल हैा पेपर मठे लाइनस प्रूफर आहेत प्रूफर्ट एपकर्ट्रेस्सिंगर अस्याव प्रैस्या अंलेस फीगर हे स्टेस्ज पुर्ण थे अल्लोग्ष ही अपर फर्स एक्जांपल हो गया, तुम्हाला फिगर दिले लिये, इन फिगर y is equal to 108 and x is equal to 71, are the lines n and m parallel justified, आप लियाला दोन लाइस दिले लिये, लाइन L is a transversal of lines m and n, आपले लिया जो लाइन्स दोन लाइस द्या parallel आहित का असा विचार ले, मञजच आपले ला parallel line चाट टेस्ट वापर हेएँ छएत, आपले आला दिले ले दोन अंगल कोंटे अर बगा अंगल X एन अंगल Y हे जे अंगल Z ते या ट्रांस्वर सल चा एकाट साइड से इंटीरियर अंगल Z तर आपले आला अंगल X अनी Y ची अडीशन करून बगता ही अंगल X प्लस Y is equal to 71 प्लस 108 अडीशन आली 179 अच्छी एजे दोन इंटीर अंगल Z ते या अडीशन किती या ला पाईजे इव थीस तो लाइशन आर पारलल 180 इग्रीज अपले आपले आपले आलीशन आली एका 180 नाही 179 इग्रीज अशी तर शेल तर थीस तो आंगल्स आर नौट सुपलिमेंटरी एका अपले आ इंटीर आंगल टेस्ट है ती इथे सैस्टिस्वाए होत नाही है मंजेद सुछ लाइन एम अन आलीशन आ न आर नौट पारलल तू इच अधर आपले ला पसल हीता एका बहा X plus Y is not equal to 180, line M is not parallel to line N as it does not satisfy interior angle test for parallel lines, आपले तीन टेस्ट हो गया, याटनी कोंटी टेस्ट आपड़ इधे वापरून बखतो है, interior angle test, करना आपले ले दिले ले दोन angles कोंटे है, interior angles है, मत ते supplementary आहेत का बगा है सह, ते supplementary नाही है, that means these two lines are not parallel to each other, आशा प्रकाट चो छोटा example तुमाला, दोन मारकाला योग शक्ता, अधा next example भोगी है, जे सुधा दोन मारकाट चाहे, आपले ले दिलाई, in the figure, if angle A and angle B are congruent, then prove that line L is parallel to line M, बड़े जे angles दिलेले, ते अशा प्रकार्चे angles दिलेले, आपलेला जर, test for parallel lines वापराईचा अस्तेल, तर आपड, हाँचो A angle है, त्याचा एक opposite angle इथे गयोगी है C, figure मदे दाखवाएचे तुमी, आणि त्या C ला लक्षा गयोँद, आपले ले प्रूफ लाईचे, बगा, आपले ला अलरेडी दिलेला statement का है, angle A is congruent to B, ते अबोदर रहुं गयोगी है आपल, angle A is congruent to B, statement 1, reason लेचे given, आणि इथे, angle A is congruent to angle C, reason का है लेचे, vertically opposite angles, है आपले second statement है, आता है जे दोन statement है, तैंसे रिक्षर काला, या दोनी statement चा, हाँचो LHS है, तो LHS सार्खाचे, या चाज अर्थ आरेचे सुधा, कसा असला बाईचे, सार्खाच असला बाईचे, मन जेच, angle B is congruent to angle C, from statements 1 and 2, आता B and C, कसे angle चेद बगा, B and C, है दोनी angles, या लाईच चा, खाल चा बाजु चेद, आहिट, ट्रांसवर सलचा, एकाच साइड चेर, अश्या angles ना काया हुटतो, आपन, corresponding angles, these two corresponding angles are congruent, therefore, by corresponding angles test, for parallel lines, line L is parallel to line M, आपन third example बहुए, figure दिले लिले, इस साइल ला तुम्हाला थोड़ी complicated दिसली, तरी example अतीशे सोपए, काय दिले बगा, in the figure, angle A is congruent to B, angle X is congruent to Y, prove that line L is parallel to line M, हीच लाइन पहिली, या तीसरिया line C congruent है, या आपने ला प्रूम करहेंचे, आपन step by step जाना रहो, अभो तर ही लाइन या लाइन ला पारलल दाखवाईचे, त्यान तर ही लाइन या लाइन ला पारलल दाखवाईचे, आणि त्या मुडे आपो अकच, पहिली लाइन तीसरिया line ला पारलल होना रहे, आपने ला दिलेला conditions सब आपर करहेंचे, बगा, अंगल A and B are congruent, असा संगीत लेला है, त्यर है, अंगल A and B, कायद बगा, अंगल A and B are corresponding angles, formed by the lines L, M and transversal K and these corresponding lines are congruent, यह गीवन आहे, जर corresponding lines, corresponding angles congruent असते हिल, तर lines are parallel to each other, by corresponding angles test for parallel lines, उन्टे तरों lines है, line L is parallel to line M, यह अपला पहिला statement होड़ा रहे, test वापर तो है, आपर corresponding angles test, कारण corresponding angles congruent दिले, आता आपर दूसरे पोजिशन कड़े सातो है, angle X and Y are the alternate angles, कसले angles है थे, alternate angles है बगा, अशा प्रकार है Z, आकर form करना रहे angles है, angles X and Y are alternate angles, formed by the lines M and N and transversal, यह transversal ला नाओ दिला नहीं है, ते हमोए अपन काहिला है ला लोको, आणि, इस तो angles X and Y are congruent to each other, this is our given statement, if the alternate angles are congruent, then these two lines are parallel to each other, therefore, by alternate angle test for parallel lines, line M is parallel to line N, statement 1 मदे काहिए दाखा हुला आपन, line L मंज़ पहिली, first line is congruent to second, line M, second statement मदे दाखा हुला, second line मंज़ M, is congruent to the third line N, काहिए ज़ला, पहिली दूसरे ऐशी congruent है, दूसरी तीसरे ऐशी congruent है, हीजी line M ऐथी कामन है, it is parallel to L and N, या मने आपन लीटो है, from 1 and 2, line M is parallel to the line N and line N, therefore, line L is parallel to line N, so, पहिए एग्जाम्पल है, दोन टेस्ट वापनाएचे, पहिला स्टेपला, corresponding angles test for parallel line, and second step ला, alternate angles test for parallel lines, अशा पद्धत इने, या दोन स्टेप स्वरू, आपन conclusion आड़को, line L is parallel to line N, आपन लास्ट एग्साम्पल बहुआ, एग्साम्पल 4, आप लेला figure दिले लिये, काई-काई संगीत लाए बगा, ray AE is parallel to ray VD, and AF is a bisector of angle EAB, लुक्षाद ग्या, हाँ संपूर्ण angle है EAB, या angle सा हाँ bisector है, AF is a bisector, आणि bisector denote करने साथी, X, X, ऐसे दोनौस equal angles, अपने लाधा खाँ लेल, आता बगा, आगल रे, बीसी इस दो, बाई सेक्टर ओफ एंगल EAB, हाँ सो खाल चा, रे, बीसी आहे, हाँ रे, बीसी, मी यालों लोने साटते, रे, बीसी, इस, bisector of angle ABD या ABD चा हा bisector है या मैं इथे पण YY असे equal major असलेले angles दखावलेले prove that line AF is parallel to line BC आपलेला line AF is parallel to line BC प्रूव करेचे कोंट्या ही दोन lines parallel आये थे प्रूव करने साथी आपन कायग आपर तो test of parallel lines या साथी अवोदर दिलेले पहिला condition पासन शुरुवात कर विया ray AE is parallel to BD ray AE is parallel to BD and AB is a transversal therefore, हेजे angles तयार जलेले अदमधा, हाँ पहिला angle गया, angle EAB आणि हाँ angle है angle A, B, D हे कशा प्रकार्ट चे angles है, alternate angles these two angles are congruent, मंझे measures of these angles are equal आता बगा, या statement चा दोनी साइड्स ना मिया हाफ ने मल्टिप्लाइ करते हैं multiplying both the sides by half, we get half of the angle EAB is equal to half of the angle ABD या अपला first statement गया आता पर, या चाम अधे काड़ मिया angle FAB मंझे का है angle FAB कसा में तो बगा FAB जर तुम्हाला काढ़ाइचा असेल या अंगल काढ़े लक्षा क्या angle FAB काढ़ाइचा असेल तर हाँ angle या रे A, F वे तयार जलेला है रे A, F is a bisector of angle EAB bisector मंझे FAB जर मेजरमेंट कीती अशना रे half of the angle EAB जर अपन लिह तो है angle FAB is equal to half of the angle EAB तरस अपन खाल सा angle काढ़ या या बगा angle A, B, C हाँ जो angle है angle A, B, C हाँ योड़ाचा angle तो जर आपलेला काढ़ेचा असेल तर हाँ angle A, B, C कासा अशना रे half of the angle A, B, D half of the angle A, B, D reason काढ़ ray B, C bisex angle A, B, D ray B, C bisex angle A, B, D बगा या दोन angles से measurement अपलेला मिया ले ले स्टेटमेंट 2 and सेटमेंट 3 मदे आता बन याचा रिडिक्षन रविया इथे half of the angle E, A, B अणि इथे लेले half of the angle A, B, D these two halves are equal half of the angle E, A, B is equal to half of the angle A, B, D these two halves are equal that means RHS of these two statements are equal मंजे स्टैंचा LHS पन कशा असले बाहिजे equal असले बाहिजे अणि LHS आहे FAB is equal to A, B, C FAB is equal to A, B, C from 1, 2 and 3 याचा बरू आपले आला these two angles are equal that means these two angles are congruent to each other अई, angles कसेट बगा इथे यलो ने रखोलेद FAB and A, B, C angles are congruent to each other these two angles are alternate angles these two angles are alternate angles when alternate angles are congruent by alternate angles test for parallel lines these two lines are parallel to each other कोंड़ा लाइन है? line AF is parallel to line BC by alternate angles test of parallel lines आच्चा या वीडियो मधे आपन चार examples भगितले जे test of parallel lines वर depend होते हैं आच साहा वीडियो जर तुम्हाला अवड़ा सेल तर लाइक करा आपले आ मित्रमाइतर निगना शेर करा आणि आपले यार चार्टर मधिल पूर्चे होट्स आणि इतर कहीं महत्वाचे पुडिल वीडियोज पहाणया साथी आपले या चैनल ला सब्सक्राइब करेला विस्रू नका